दोस्तों, रत्न सिर्फ ग्रह की पावर को बढ़ाता है। मान लो अगर आपकी कुंडली में मंगल अच्छा है, आप तभी उसका रत्न धारण करें। रत्न धारण करने से क्या होगा, मंगल के अच्छे फल कई गुना बढ़ जाएंगे। लेकिन मंगल अगर आपकी कुंडली में खराब है, रत्न धारण नहीं करना, क्या होगा, खराब फल बढ़ जाएंगे। तो मंगल पहले आपको मैं शॉर्टकट में बता देता हूँ। मंगल पहले घर में रत्न धारण कर सकते हैं, दूसरे घर में आप अगर आपका अस्त है तभी धारण करें, नहीं धारण नहीं करना। तीसरे घर में भी आप अगर रस्त है तभी धारण करें, नहीं तो नहीं करना। चौथे घर में बिल्कुल भूल के रत्न धारण नहीं करना किसी भी कंडीशन में। पांचवें घर में रत्न धारण कर सकते हैं, छठे घर में रत्न धारण नहीं करना किसी भी कंडीशन में, चाहे आपका अस्त है। सातवें घर में भी अगर आपका अस्त है तभी धारण करें। आठवें घर में भी आप रत्न एक कंडीशन में धारण कर सकते हैं अगर वो अस्त है यहाँ पे। नौवें घर में धारण कर सकते हैं, दसवें घर में बिल्कुल धारण कर सकते हैं, ग्यारहवें घर में कर सकते हैं, बारहवें घर में नहीं करना। अब आपको मैं थोड़ा सा विस्तार से बताता हूँ। देखो, मंगल इस कुंडली में, mesh lagan ki kundli me दो घरों का मालिक, एक तो ये पहले घर का, पहला घर है शरीर। अगर जातक का शरीर देखना है कि शरीर कैसा होगा, हेल्थ कैसी, स्वभाव उसका कैसा, रंग रूप कैसा, पर्सनैलिटी कैसी, पहले घर को देखेंगे। और पहले घर का मालिक बना है मंगल, यानी कि हम उसकी हेल्थ को देखने के लिए मंगल को देखेंगे। और मंगल आठवें घर का मालिक है, आठवें घर से उम्र देखी जाती है, उसकी उम्र देखने के लिए मंगल को देखेंगे। अगर किसी का मंगल पहले घर में बैठा है तो मंगल क्योंकि पहले घर का ही मालिक है, अपने घर में बैठा है, तो बहुत बड़े लेवल पर अच्छे फल देगा। मतलब जातक की हेल्थ अच्छी होगी, उसका स्वभाव अच्छा, पर्सनैलिटी अच्छी, रंग रूप अच्छा। और मंगल की तीन दृष्टियां, चौथी यहाँ पे, सातवीं यहाँ पे, आठवीं यहाँ पे, उम्र लंबी कर देगा। थोड़े से मंगल यहाँ पे खराब फल क्या देगा, सातवें घर को देगा, पति पत्नी में मनमुटाव होंगे, चौथे घर की हानि करेगा, नीच राशि, माता मकान वाहन संबंधी दिक्कतें। तो अभी आपको समझ आया है कि मंगल के अच्छे फल भी हैं, बुरे फल भी। बुरे फल क्या है, माता मकान वाहन संबंधी दिक्कतें, थोड़ा बहुत पत्नी से मनमुटाव और विवाह में देरी। अगर आप मंगल का munga ratan करते हैं, क्या होगा, जो अच्छे फल हैं वो तो बढ़ जाएंगे और जो साथ में बुरे फल हैं वो भी बढ़ जाएंगे। बुरे फल जैसे कि पत्नी से लड़ाई झगड़े बढ़ जाएंगे, माता मकान वाहन संबंधी दिक्कतें आएंगी। तो यहाँ पे आपने देखना है अच्छे फल क्या बढ़ेंगे, हेल्थ अच्छी हो जाएगी, स्वभाव अच्छा, पर्सनैलिटी अच्छी, उम्र लंबी। तो यहाँ पे अगर आपने जो चीज़ें लेनी है वो रत्न धारण करें। रत्न धारण करने से क्या होगा, अच्छे फल भी बढ़ जाएंगे, बुरे फल भी बढ़ जाएंगे। लेकिन अगर आपका यहाँ पे मंगल अस्त बैठा है फिर आप बिल्कुल रत्न धारण कर सकते हैं, फिर आपको सोचने की स-, जरूरत नहीं है। अगर आपका यहाँ पे मंगल देखो जी जीरो एक दो अठाईस उनतीस डिग्री का बैठा है या अस्त है, रत्न आप धारण कर सकते हैं। लेकिन अगर वो दस से लेकर बीस डिग्री के अंदर बैठा है, रत्न धारण नहीं करना। तो अब देखो जी दूसरे घर की अगर बात करें, मंगल आपका दूसरे घर में है, दूसरा घर होता है धन जोड़ने का। तो यहाँ पे वैसे शत्रु राशि है, लेकिन ये लग्नेश भी है। तो यहाँ पे मतलब जातक को धनी बनाएगा, पारिवारिक सुख अच्छा, थोड़ी सी वाणी कठोर करेगा। दूसरे घर से चौथी दृष्टि से पांचवें घर को देखेगा, संतान के लिए अच्छा है। सातवीं दृष्टि से आठवें घर को देखेगा, अपना ही घर है, उम्र लंबी, और आठवीं दृष्टि यहाँ पे। तो यहाँ पे मंगल का रत्न आप धारण कर सकते हैं। लेकिन अगर वो ऑलरेडी आपका दस से लेकर बीस डिग्री के अंदर बैठा है, फिर आपने धारण नहीं करना। दूसरे घर में तब धारण करना है अगर आपका, आप उसको देखो कि उसके पीछे जीरो लिखा है, एक दो अठाईस उनतीस अस्त है, तो आप धारण कर सकते हैं। तीसरे घर में भी अगर आपका मंगल अस्त है तो आप धारण कर सकते हैं। अस्त अगर नहीं है तो रत्न धारण ना करें। तीसरे घर में अच्छे फल ये देगा, मेहनती बना देगा, साहसी बना देगा, आयु के लिए अच्छा है।
अब देखो जी, अगर चौथे घर में बैठा है, चौथे घर में है कर्क राशि, मंगल की नीच राशि, तो यहाँ पे भी किसी भी कंडीशन में आपने मंगल का रत्न धारण नहीं करना, बिल्कुल टोटली खराब फल देगा। तो शरीर का मालिक चौथे घर में जाएगा, हेल्थ को खराब कर देगा, पर्सनैलिटी खराब, माता मकान वाहन संबंधी बहुत बड़े लेवल पे दिक्कतें आएंगी, पत्नी संबंधी दिक्कतें। लेकिन ये मंगल चौथे घर में बैठा एक अच्छा फल ये देगा कि चौथे घर से दसवें घर को देखेगा, जो कि उच्च राशि दसवें घर का करेगा अच्छा, काम काज के लिए अच्छा है, नौकरी कारोबार का सुख अच्छा देगा। तो यहाँ पे भाई मंगल का दूसरे घर में बैठेगा, रतन आपने धारण नहीं करना। मैंने आपको क्या बोला, रतन सिर्फ पावर को बढ़ाता है, पावर बढ़ेगी बुरे फल कई गुना बढ़ जाएंगे, माता मकान वाहन संबंधी बड़े लेवल पे दिक्कतें आएंगी, हेल्थ बड़े लेवल पे खराब होगी, और भी मृत्यु कष्ट मिलेंगे। तो यहाँ पे सवाल है कि मंगल को सही कैसे किया जाए, तो आप मंगल के पाठ पूजा के द्वारा उसको सही करो, उसका मंत्र जाप करके, उसके कवच का पाठ, स्रोत का पाठ करो, हनुमान जी की पूजा उपासना करके मंगल को सही करो। पांचवें घर में बैठा मंगल का रत्न आप धारण कर सकते हैं, संतान के लिए अच्छा है, पढ़ा लिखा बना देगा, ये संतान का ग्रह है, पढ़ाई का, बुद्धि का, बुद्धिमान बना देगा। पांचवें घर से अपने घर को देखेगा चौथी दृष्टि से, आठवें घर को उम्र लंबी कर देगा। तो यहाँ पे धारण कर सकते हैं, हेल्थ अच्छी, स्वभाव अच्छा। लेकिन अगर वो डिग्री अच्छी, पहले ही डिग्री अच्छी है फिर धारण ना करें। छठे घर में बैठा किसी भी कंडीशन में आपने मंगल का रत्न धारण नहीं करना। छठे घर में बैठा बल्कि आपको मंगल खराब फल देगा। क्या खराब फल देगा? शरीर जाएगा छठे घर में, हेल्थ खराब कर देगा, शत्रु बढ़ा देगा, कर्जा कर्जदार बना देगा। तो यहाँ पे मंगल का रत्न आपने धारण नहीं करना, बल्कि मंगल को पाठ पूजा के द्वारा सही करो, उसका मंत्र जाप करके, उसके कवच का पाठ, स्रोत का पाठ करके उसको सही करना है। सातवें घर में बैठे मंगल का भी रत्न आप धारण कर सकते हैं, लेकिन अगर वो अस्त बैठा है, अगर अस्त नहीं है तो यहाँ पे मंगल का रत्न धारण मत करें, क्योंकि यहाँ पे खराब फल क्या देगा, ये सातवां घर पत्नी का होता है, तो पत्नी संबंधी लड़ाई झगड़े कराएगा, पत्नी से देरी, विवाह में देरी कर देगा। तो यहाँ पे रत्न आपने भाई धारण नहीं करना। अगर अस्त बैठा है फिर आप धारण कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखो जी काफ़ी चीज़ें देखनी होती हैं। <clears throat> मंगल की क्योंकि चार दृष्टियाँ हैं, चौथी दृष्टि यहाँ पड़ेगी, कामकाज के लिए अच्छा है, पहले घर को देखेगा हेल्थ के लिए अच्छा है, दूसरे घर को देखेगा धन के लिए अच्छा है। लेकिन मंगल का जो बुरा फल है वो पत्नी के रिगार्डिंग बुरा फल आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि भाई कोई चक्कर नहीं, पत्नी संबंधी दिक्कतें आती हैं आती जा रही हैं, लेकिन मुझे काम काज का सुख चाहिए, हेल्थ अच्छी चाहिए, फिर आप मंगल का munga धारण कर सकते हैं। लेकिन अगर वो डिग्री अच्छी है फिर धारण ना करें। अगर वो जीरो एक दो अट्ठाईस उनतीस डिग्री का है, अस्त बैठा, फिर आप धारण बिल्कुल करें। आठवें घर में बैठे मंगल का रत्न धारण नहीं होगा, क्योंकि ये घर अच्छा नहीं, लेकिन मंगल का अपना ही घर है, तो यहाँ पे आपने धारण कब करना है? अगर वो अस्त बैठा है, अस्त है बिल्कुल जीरो अंश, अंश अस्त भी देखो जी कई प्रकार की होती है। अगर सूर्य से फासला ज़्यादा है तो वहाँ पे कम अस्त होगा, नज़दीक है वहाँ पे अस्त ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे आप मतलब अगर अस्त ज़्यादा है फिर आप धारण कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता देता हूँ, अगर आप घर बैठे बैठे कुंडली दिखाना चाहते हैं मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप आप कर सकते हैं। नौवें घर में बैठा है मंगल, आप बिल्कुल आंखें बंद करके रत्न दान कर सकते हैं। शरीर भाग्य घर में जाएगा, नौवें घर से भाग्य देखते हैं, जातक को बनाएगा भाग्यशाली, जातक का भाग्य कदम कदम पर साथ देगा, और भी कई अच्छे फल होंगे।
दसवें घर में बैठे मंगल का भी रत्न आप बिल्कुल धारण करना चाहिए, क्योंकि दसवें घर में है मंगल की उच्च राशि। यहाँ पे तो सबसे अच्छी कंडीशन होगी, सबसे अच्छा फल मंगल यहाँ पे क्या देगा, काम काज के लिए बहुत बड़े अच्छे फल देगा, सरकारी नौकरी की योग बना देगा, पिता के लिए अच्छा है, पिता की उम्र लंबी, मान प्रतिष्ठा अच्छी। तो यहाँ पे मंगल का रत्न आप धारण कर लें, चाहे वो डिग्री भी अच्छी लेकर बैठा फिर भी आप धारण कर सकते हैं। हेल्थ अच्छी रखेगा, संतान के लिए अच्छा है। ग्यारहवें घर में बैठेगा मंगल का भी रत्न धारण कर सकते हैं, अगर वो डिग्री अच्छी है फिर आप धारण ना करें, अगर वो अस्त है जीरो एक दो डिग्री का है फिर आप धारण कर सकते हैं। बारहवें घर में मंगल का रत्न धारण नहीं करना, खराब फल देगा, हेल्थ को खराब करेगा, खर्चे बढ़ा देगा, लेकिन वो विदेश लेके जाएगा। काफ़ी चीज़ें हैं भाई, आप ऐसे, क्योंकि मैं पूरी चीज़ों को इस आ, कम वीडियो में नहीं बता पाऊँगा, आपको मैंने जल्दी जल्दी बताया है। तो बाकी मैं फिर बोलूँगा, रत्न सिर्फ ग्रह की पावर को बढ़ाता है, उसका दूसरा काम नहीं होता। इसके अलावा जो रत्न मंगल का धारण होता है वो राइट हैंड की, जो लड़के हैं राइट हैंड की इस रिंग फिंगर में धारण करते हैं और लड़कियां लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर में। इसको धारण किया जाता है जहाँ तो पित्तल में या तांबा या सोना, चांदी में बिल्कुल धारण नहीं होता। वेट के अनुसार धारण होता है। अगर आपका वेट अस्सी किलो है सवा आठ रत्ती, पचास किलो है सवा पाँच रत्ती। मंगलवार को धारण किया जाता है सुबह के टाइम, शुक्ल पक्ष का जो पहला मंगलवार होता है उस दिन इसे धारण किया जाता है सुबह के टाइम, सुबह सवा सात, सवा आठ या सवा नौ बजे। धारण करने से पहले रत्न को कच्चे दूध में गंगा जल में धोना होता है, फिर धारण किया जाता है। एक माला मंगल का मंत्र आप करके आप रत्न धारण करना है। तो बाकी देखो जी, कुंडली दिखा के आप मुझे अपनी दिखा के आपको पता चल जाएगा कि रत्न दान करना चाहिए या नहीं। और इसके अलावा इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज्योतिष सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें।